आज का पाठ है बाल गोविंद भगत। बाल गोविंद भगत पाठ के लेखक कौन हैं? इसके लेखक हैं राम वृक्ष बेनीपुरी। राम वृक्ष बेनीपुरी का जन्म कौन से सन में हुआ था? सन 1899 में। प्रश्न है, राम वृक्ष बेनीपुरी का निधन कौन से सन में हुआ था? 1968 में। प्रश्न है, राम वृक्ष बेनीपुरी ने कौन से पत्र का संपादन किया था? उत्तर है तरुण भारत। प्रश्न है, रामवृक्ष बेनीपुरी का उपन्यास है पतितों के देश में। प्रश्न है, पैरों में पंख बांधकर बेनीपुरी का क्या है? यह यात्रा वृतांत है। प्रश्न है, बाल गोविंद भगत किस विधा का पाठ है? तो यह एक रेखा चित्र है। प्रश्न है, बाल गोविंद भगत कैसे कद के आदमी थे? तो वह मंझोले कद के आदमी थे, यानी कि ना बहुत ज़्यादा हाइट थी ना बहुत ज़्यादा कम थी। बाल गोविंद भगत कितने वर्ष के ऊपर के होंगे? साठ वर्ष के ऊपर के थे वो। बाल गोविंद भगत के सिर पर कैसी टोपी रहती थी? कनफटी टोपी उनके सिर पर रहती थी। बाल गोविंद भगत के मस्तिष्क पर कैसा चंदन लगा रहता था? रामानंदी चंदन लगा रहता था। बाल गोविंद भगत के गले में किसकी जड़ों की माला रहती थी? तुलसी की जड़ों की माला वो पहना करते थे। बाल गोविंद भगत कबीर को साहब मानते थे। अगर प्रश्न आए कि क्या मानते थे तो वो साहब उनको मानते थे। उसके बाद प्रश्न है, लेखक उनकी कौन सी बात पर मुग्ध था? उनके गान पर वह मुग्ध था। किस महीने की रिमझिम हो रही है? आषाढ़ की। बच्चे किन खेतों में उछल रहे हैं? धान के। औरतें क्या लेकर मेड़ पर बैठी हैं? कलेवा। कलेवा किसे कहते हैं? नाश्ते को कलेवा कहते हैं। किस अंधेरी आधी रात में भगत का संगीत गूंज उठता था? भादों की। बाल गोविंद भगत की प्रभात फेरियां किस महीने में शुरू हो जाती थी? कार्तिक में। बाल गोविंद भगत का वाद्य यंत्र क्या था? खंजड़ी। लेखक किस महीने की दांत किटकिटाने वाली भोर में पोखरे तक गया था? माघ के महीने में। गर्मियों में भगत क्या गाते थे? संझा गाते थे। बाल गोविंद भगत के कितने बेटे थे? एक ही बेटा था। बाल गोविंद भगत नदी स्नान करने गांव से कितनी दूर जाते थे? दो मील दूर। भगत के बेटे की चिता को आग किसने दी? पतोहू ने। भगत के स्थान से गंगा कितने कोस दूर थी? तीस। बेटे के मरने पर भगत ने पतोहू को रोने से रोने के बदले क्या करने को कहा? उत्सव मनाने को कहा।
भगत ने पतोहू को किस अवधि के पूरा होते ही उसके भाई के पास भेज दिया? श्राद्ध की अवधि पूरा होते ही भाई के पास भेज दिया गया था। भगत हर वर्ष कहाँ स्नान करने जाते थे? गंगा पर। लोगों ने भगत का मृत शरीर कब देखा? भोर के समय, यानी कि सुबह के समय। बाल गोविंद भगत ने अपनी पतोहू के भाई और उसको उसके विषय में क्या कहा कि इसकी दूसरी शादी कर देना, ये कहा था। मृत बेटे को भगत ने चटाई पर कहाँ लिटाया? आंगन में। बाल गोविंद भगत की मृत्यु किस कारण से हुई थी? दिल का दौरा पड़ने से। बाल गोविंद भगत गंगा स्नान करने किस साधन से जाते थे? पैदल ही वो जाते थे। बाल गोविंद भगत के पुत्र की मृत्यु का कारण क्या था? बीमारी। बाल गोविंद भगत किस वर्ण के व्यक्ति थे अथवा उनका रंग कैसा था? गोरा चिट्टा था। बाल गोविंद भगत की प्रभातियाँ कब तक चलती थी? फागुन के महीने तक उनकी प्रभातियाँ चलती थी। भादों का संबंध कौन सी ऋतु से है? वर्षा से। बाल गोविंद भगत का व्यवसाय क्या था? खेतीबाड़ी करते थे वो। तेरी गठरी में लगा चोर गीत कौन गाया करते थे? बाल गोविंद भगत यह गीत गाया करते थे। आज का पाठ जो है बाल गोविंद भगत, इसके मैंने आपको वन लाइनर्स बताए। इसके अलावा आपको कोई पाठ के अगर वन लाइनर्स पढ़ने हैं तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। Thank you for watching. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you.